IAS एक ऐसी परीक्षा है जिसका सपना देश का लगभग हर युवा देखता है, चाहे वह नौकरी में हो या कॉलेज में हो, हर कोई एक ना एक बार IAS की तैयारी करने के बारे में ज़रूर सोचता है। अब कॉलेज में पढ़ने वाले स्टूडेंट के लिए तो निर्णय मुश्किल नहीं होता है, लेकिन जो नौकरी पेशा लोग हैं उनके लिए यह बहुत बड़ी दुविधा होती है कि IAS की तैयारी करने के लिए नौकरी छोड़नी चाहिए या नहीं छोड़नी चाहिए। तो अगर आप भी नौकरी कर रहे हैं और IAS की तैयारी करना चाहते हैं तो आज का यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रही है। जब भी आप किसी दुविधा में हो तो यह फैसला पहुंचने के लिए सबसे बेहतर तरीका यह होता है कि दोनों पक्ष के एडवांटेज डिसएडवांटेज का आकलन कर लिया जाए। नौकरी छोड़कर IAS की तैयारी करनी चाहिए या नहीं, इस दुविधा का हल हल भी इसी के हिसाब से करना चाहिए कि फ़ायदे नुकसान कितने हैं और उसका आकलन करना चाहिए। तो आइए देखते हैं क्या करना चाहिए आपको। नौकरी के साथ तैयारी के एडवांटेज क्या है। एक तो आपके पास वित्तीय स्वतंत्रता है, आर्थिक रूप से स्थिर होना आपको आत्मविश्वासी बना सकता है और आपकी चिंता और असुरक्षा को कम कर सकता है जिसका आप आमतौर पर सामना करते हैं। यह शांति और स्थिरता निश्चित रूप से आपको परीक्षा की तैयारी करने में मदद कर सकते हैं। आपकी तैयारी आपके वेतन की मदद से आर्थिक रूप से आपको IAS की तैयारी में मदद करेगी, जो उन लोगों के लिए असंभव नहीं होगा जो अपने परिवार पर निर्भर हो सकते हैं। बैकअप, नौकरी में आपके पास हमेशा एक बैकअप विकल्प होता है और आप परीक्षा की तैयारी के लिए साथ साथ आने वाले यक्ष प्रश्न अगर नहीं हुआ तो क्या से परेशान नहीं होंगे। काम करते हुए तैयारी करना निस्संदेह कठिन है, लेकिन आपको एक प्रकार से मानसिक रूप से शांति भी देता है कि यदि आप असफल भी हुए तो भी आपके पास विकल्प मौजूद तो है। टाइम मैनेजमेंट आपको यह भी सिखाता है कि दबाव से कैसे निपटे और समय के भीतर कम समय में कैसे काम को पूरा करें, क्योंकि आपके पास समय बहुत कम होता है। शायद सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इससे एक चुनौती के रूप में भी ले सकते हैं। मान लें कि सिविल सेवक बनने के लिए आपको और, और भी कठिन परिस्थितियों से सामना करना पड़ सकता है और अधिक कठिन लक्ष्यों को पूरा करना पड़ सकता है। नौकरी के साथ काम करने के डिसएडवांटेज क्या है, इसको चलते हैं। एक साथ दो दो मोर्चे की लड़ाई, नौकरी और upsc की तैयारी करना कुछ वैसा ही है जैसे आप दो मोर्चे पर घनघोर लड़ाई लड़ रहे हो और दोनों ही मोर्चे पर आपको अपना बेस्ट परफॉर्म करना है। यह सुनने में भी आसान लगता है, लेकिन वास्तविकता में ऐसा करना बहुत ही मुश्किल है और हो सकता है कि दोनों ही क्षेत्र में आप परफॉर्म आपकी क्षमता से कम हो पाए। एनर्जी और फोकस की कमी, जो लोग काम करते हुए upsc की परीक्षा की तैयारी करते हैं उन्हें दिन में आठ से दस घंटे देने होंगे। यह मानसिक रूप से थका देने वाली बात हो सकती है। इससे काम और पढ़ाई दोनों को मैनेज करना मुश्किल हो जाता है। Hard to maintain motivation. दोस्तों, upsc की तैयारी एक दो दिन में नहीं होती है, इसके लिए सालों से मेहनत करनी पड़ती है। जब तक आप नौकरी के साथ upsc की तैयारी करते हैं तो धीरे धीरे आपका मोटिवेशन लेवल कम होता जाता है और ये आपकी तैयारी में बाधा बन सकती है। तो अब क्या करें, इस सवाल का जवाब आप और सिर्फ आप ही दे सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले अपना सेल्फ एवेल्युएशन कीजिए। खुद से पूछिए कि क्या आप दिन में सोलह सत्रह घंटे मेहनत करने के तैयार हैं? क्या आप अपनी पूरा जीवन सिर्फ नौकरी और नौकरी को देने के लिए तैयार हैं? यदि हाँ, तो निसंदेह आप नौकरी के साथ upsc की तैयारी कर सकते हैं।